पर नई हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए जिससे मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय ये है कि क्या आपके घर में भी सीलन आती है? देखिए, कुछ घर ऐसे होते हैं जिन घरों में सीलन आती है और वो सीलन भी इस प्रकार की होती है कि उस सीलन का कोई कारण भी समझ में नहीं आता। यानी जिस प्रकार से वो सीलन आपके घर में आती है, ना तो वहाँ पर कोई पानी का स्रोत होता है, ना ही कोई टंकी होती है या पाइप जा रहा होता है पानी का, या कोई भी ऐसा कारण या नाली भी नहीं होती है, तब भी वहाँ पर सीलन आती है और वो कमरों के अंदर आती है। कमरों की जो दीवारें होती हैं उन पर सीलन आती है, जिस कारण से आपका जो पेंट है वो उतर के गिरना लगता है, आपका पेंट उखड़ जाता है, या टाइल्स लगवाई हैं तो टाइल्स भी उतर के गिर जाती हैं। यानी वो आपके जो घर में सीलन आती है, मतलब उससे आपके अलग ही दिखाई देता है कि यहाँ पर सीलन है, और उस सीलन की आपको बदबू भी आती है, यानी आपके घर में सीलन की अजीब सी बदबू आती है। और ये जो सीलन होती है ये आपके घर में बारह महीने बनी रहती है, यानी कभी भी ये सीलन, जैसे कि सर्दी में कहते हैं, सर्दी में अगर सीलन आ रही है तो गर्मी में सीलन ख़त्म हो जानी चाहिए, क्योंकि ज़्यादा गर्मी होती है तो पानी सूख जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी वो सीलन आती रहती है। वो सीलन का जो पानी है कभी सूखता नहीं है, वो ज्यों का त्यों बना रहता है, और जिस कारण से आपको बहुत परेशानी होती है। और जब से वो सीलन आपके घर में आती है या फिर आपके घर में आप देखते हैं कि दरारें पड़ रही हैं, दीवारों में दरार आ जाती है और जगह जगह पर अपने आप ही वो स्वतः ही दरारें आनी प्रारंभ हो जाती हैं, जिसका आपको कोई कारण पता नहीं लगता है। तो अगर हम इसकी आध्यात्मिक रूप से बात करें कि हमारे घर में सीलन क्यों आती है या हमारे घर में दरारें क्यों आती है, इसका क्या कारण है, क्योंकि कुछ लोगों के साथ ये परिस्थिति होती है और वो लोग जब से ये चीज़ उनके साथ होनी प्रारंभ होती है तब से उनके घर में परेशानी ज़्यादा होने लगती है। यानी जब से सीलन आना प्रारंभ होती है तो उनके घर में परेशानियाँ शुरू हो जाती हैं और वो परेशानियाँ कम होने के बजाय बढ़ती ही जाती हैं। यानी एक तरह से कहा जाए कि उनके घर में एक बर्बादी आनी प्रारंभ होती है जो आगे चलकर बढ़ती ही जाती है, कम होने का नाम नहीं लेती। और जो परेशानी उनके घर में आती है उसका उन्हें कोई हल भी समझ में नहीं आता है। तो ये क्यों होता है, किस कारण से होता है? मित्रों, अगर ऐसा होता है आपके साथ तो इसका अर्थ यह है कि आपके यहाँ पर पितृदोष है और पितृदोष के कारण ही ये सीलन आती है और पितृदोष के कारण ही आपके घर की जो दीवारें हैं उसमें दरार आती है। कुछ लोग तो कहते हैं कि वास्तु दोष के कारण आती है, वास्तु दोष होता है।
लेकिन ये पितृदोष के कारण आपके साथ परेशानी होती है। तो ऐसी परिस्थिति में आपको अपने पितरों को प्रसन्न करना चाहिए। पितरों को प्रसन्न करने के लिए उनके लिए तर्पण करना चाहिए। अमावस्या के दिन ब्राह्मणों को भोजन कराना चाहिए। क्या या तो आप एक ब्राह्मण को भी करा सकते हैं, एक से ज़्यादा को भी करा सकते हैं। तर्पण कराएँ अपने पितरों के निमित्त। साथ ही गाय को हरा चारा अमावस्या के दिन आपको ज़रूर खिलाना चाहिए, जिससे आपके पितृ शांत होते हैं। अमावस्या के दिन आपको पीपल के वृक्ष के नीचे दिया जलाना चाहिए अपने पितरों के निमित्त, तो आपके पितृ प्रसन्न होते हैं। और अमावस्या के दिन आपको लड़ाई झगड़ा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, घर में शांति बनाकर रखनी चाहिए। साथ ही आपका जो पानी का स्रोत होता है, जहाँ पर आप पानी रखते हैं अपना, पहले समय में मटके आदि रखे जाते थे, एक फिक्स जगह होती थी जहाँ पर पानी का मटका रख दिया जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। जैसा कि आपका जहाँ का पानी का स्रोत है, जहाँ पर आप अपना पानी पीने का भर के रखते हैं, वहाँ पर आपको एक दिया रोज़ लगाना चाहिए, यानी उस स्थान पर आपको एक दिया रोज़ लगाना चाहिए अपने पितरों के निमित्त, तो आपके पितर आपसे प्रसन्न होते हैं। अगर आप इस तरह करते हैं तो धीरे धीरे करके जो ये आपका दोष है वो समाप्त होने लगता है। साथ ही आप एक कार्य और भी कर सकते हैं कि जो आपके घर का मुखिया होता है, यानी हेड ऑफ द फैमिली होता है जो आपका, उसकी जितनी आयु है, मान लीजिए जैसे कि उसकी आयु आपके यहाँ चालीस वर्ष है या पचास वर्ष है, तो उनकी आयु के बराबर ही आपको खाने के पैकेट तैयार कर लेने हैं। खाने के पैकेट आप कुछ भी रख सकते हैं उसमें, आप पूरी भी रख सकते हैं, पराठा भी रख सकते हैं, कुछ भी जो भी आपका सामर्थ्य है उतने खाने के पैकेट आपको तैयार कर लेने हैं। यानी पचास वर्ष है तो पचास पैकेट आपको तैयार कर लेने हैं और उनको ले जा कर के आपको गरीब लोगों में बांटना है। अगर अगर आप ऐसा करते हैं तब भी आपको अपने पितृदोष से मुक्ति मिलती है। आपका जो पितृदोष है वो धीरे धीरे करके शांत होने लगता है। तो मित्रों, ये थी जानकारी आप सभी के लिए। माँ भगवती से प्रार्थना करते हैं कि वो आपके भंडारे भरती रहे, आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती रहे। आपसे फिर मिलूंगी अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।